दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं step two error को लेकर काफी लोगों के channel पर error आग्या है जिसको वो ठीक करना चाहते हैं fix करना चाहते हैं पिर भी वो नहीं कर पा रहें तो कैसे आप इस समस्य को ठीक कर सकते हैं या आपके चैनल पर यह error आ आगया तो आप लोगों को भी सीख लेना चाहिए कि आपको यह कैसे ठीक करना है किसी के भी साथ यह इसूँ आता है तो उसको आप लोग घर बैठकर खुद से ठीक कर सकते ह मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरा प्रोसेस बताऊगा आपको लोग क्या मिश्टे करते हैं जब एडसरस एकाउट को क्रेट करते हैं तो भाई आपको यहां पर वाली की से समझना है सीखना है को कैसे एडसरस एकाउट बनाना है क्योंकि आप लोग भी अगर YouTube से अनिक करना चाहते हैं तो आपको भी यह सीखना चाहिए क्योंकि यह फश्ट पार होता है हमें अपने चैनल से अनिक कराने में ठीक है जब तक हम एडसेंस एकाउंट नहीं बनाएंगे लिक नहीं कराएंगे तब तक हमारी अनिक नहीं होगी क अगर आप लोगों ने मुझे अभी इस्ट्राइम का फोलो नहीं किया तो फटाट से वीडियो के डिस्क्राप्शन लिखते हैं उस पटच करो अपने भाई को फोलो जरू कलिना क्योंकि वहां पर भी बहुत इंपोटेंट अफडेट डालता रहता हूं दोस्तों अगर आप कोई और इसू है जिसको आप ठीक नहीं कर पार रहे हैं तो आप मुझे कमेंट जरू करना मैं आपकी उस समझ से कोई ठीक करने की पूरी कोसेश करनेगा तो चले वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर चैनल लोग इन किया है उससे पहल यहाँ नियुक तुरू कर चलता होाँ मौनिटाजिशन वाले उबशों पर यह है मौनिटाजिशन जैसे हमने इस पर क्लिक किया उसके बाद आप देखेंगे यहां पर इरर आया हुआ है और यहां पर जो एरर आया है उसका रीजल है एक्सैटिंग एक्कांट अब हाप यह कहेंगे fix in adsense and change associate तो यहाँ पर यह दो option है सबसे पहले आपको यहाँ पर करना क्या है वीडियो में आगे वढ़ने से पहले आपको एक नया gmail account बना लेना होगा और वो भी phrase name से एक phrase mobile नमर से या आप लोगों की पास already phrase adsense account है तो फिर आपको gmail icon बनाने की कोई जरूरत नहीं है अगर आप लोग नया adsense account बनाने के बाद link करना चाते हैं तो उसके लिए आपको एक gmail icon बनाना होगा यहाँ पर आप देखेंगे change association पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद जिस mobile में आपकी यह id login है उससे आपको permission देनी होगी दोस्तो जैसे हमने mobile से permission दी उसके बाद आपके सामने ऐसा page icon निकल कर फिर आप यहाँ पर देखेंगे select जैसे इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने तीन option आते हैं निकल कर पहला है yes I have an exciting account और number two पर है no I do not have an exciting account बाई अगर आप लोगों के पास active adsense account है तो आपको yes वाला option select करना होगा अगर आप नया adsense account बना कर लिंक करना चाहते हैं तो आपको new वाला option select करना होगा उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे continue and cancel तो यहाँ पर आपको continue कर देना है फिर आपको यहाँ पर करना क्या होगा जो आपने नया जीमेल एकाउंट बनाया था उस जीमेल एकाउंट से आपको यहाँ पर लोगिन करना होगा तो यहाँ पर आप देखेंगे use another account हमने इस पर क्लिक करेंगे और नया एकाउंट डालने वाले हैं जीमेल आडी यहाँ पर फिल कर दी है उसके बाद नेश्ट कर देते हैं पासबर भी फिल कर दिया है और फिर से हम नेश्ट कर देते हैं अब भाई आप लोग देखेंगे जो हमारा google adsense account है वो login हो गया है यहाँ पर भाई आपको वारिकी से समझना है काफी लोग यहाँ पर mistake करते हैं जिसके बाद उनका channel in progress में चला जाता है तो भाई यहाँ पर आप देखेंगे आपके channel का जो email account है जिस पर आप adsense account बनाना चाहते हैं वो idea आप आ जाएगी फिर भाई आपके channel का URL यह automatic आता है आपको फिल नहीं करना है यहाँ पर आप देखेंगे get more out of adsense यहाँ पर भी दो option दिये गए हैं तो यहाँ पर no बाला आपको select करना होगा उसके बाद आपको scroll कर लेना होगा भाई जैसे हमने scroll किया फिर आप देखेंगे select your country यहाँ पर आपको अपनी country select करनी होगी जो भी आपकी country है उसको आप select कर लीजिएगा फिर भाई वो आप यहाँ पर देखेंगे please review and accept our terms and conditions यह है एक agreement इसको आप लोग पढ़ना चाहते हैं translate करने के बाद भी पढ़ सकते हैं तो मैं इसको already पढ़ चोगा हूँ तो मैं करता हूँ यहाँ पर टिक उसके बाद आपको create account कर देना होगा अब आपको क्या करना है customer information यहाँ पर लिखा हुआ है account type तो भाई यहाँ पर आप देखेंगे इंडूल आपको रखना होगा उसके बाद जो आपका name है जिस name से आप यहाँ पर absence account बनाना चाहते हैं वही name आपको यहाँ पर डालना होगा उसके बाद आपको address line बन में आपको अपना complete address डाल देना होगा और यहाँ पर देखेंगे address line 2 को खाली छोड़ सकते हैं या इसमें भी आप जो भरना चाहें address, district, mobile नमर कुछ भी fill कर सकते हैं यहाँ पर आप देखेंगे city तो जो भाई आपकी city है वो यहाँ पर fill कर दीजिएगा फिर आप लोग देखेंगे यहाँ पर postal code तो आपके other card पे होता है voter card पे होता है या आपके passport कहीं पे भी आपका जो postal code है आपको नहीं पता है family में से पूछ लो या आप अपने परोशी से भी पूछ के यहाँ पर fill कर सकते हैं जो आपका state है उस state को यहाँ पर select कर लीजिएगा तो यह सारी information में fill कर लीता हूँ complete information यहाँ पर fill कर दी security के चलते में आप लोगों के साथ share नहीं कर सकता यहाँ पर आप तिकिंगे submit आपको कर दीना है फिर भाई आप लोगों के सामने ऐसा page आएका redirect आपको कुछ नहीं करना है थोड़ा सा wait करना है automatic redirect होका उसी page पर पहुँचेगा जहां से आपने error था उसको fix करना start किया था दोस्तो तब तक आप इस video को like कर दो चैनल पर नहीं हो तो अपने भाई के इस channel को subscribe कर लो क्योंकि यहाँ पर इसी प्रिकार के content आपको मिलते रहते हैं दोस्तो आप देख सकते हैं अभी हमारा यह channel है in progress में जा चुका है अब आपको यहाँ पर करना क्या है थोड़ा सा आपको wait करना है हम भी यहाँ पर wait करते हैं कितना time लगता है इसको done होने में दोस्तो कुछ घंटो बाद channel को दोबारा से login किया उसके बाद अब हम चलते हैं monetization वाले option पर यह रहा monetization हमने इस पर click किया अनले इन भाई के channel पर जो issue था वो यहाँ पर आप देख सकते हैं solve हो गया है